जीला मुख्याले से नहेट 20 किलो मीटर दूर और जोगी छेतन नर्सिंगर स्थिद सुनार नदी पर बना पूल गड़ों में तब्दिल हो गया है। छोटे वहां चालकों को पूल पर से निकलने में परिशानी का सामना करना पड़ता है। दिकत तो बर्सात के दिनों में होगी जब इन गड़ों में पानी भर जाएगा। यह जो फूल पर बीच फूल पर गड़ों पर बने हुए है। पट्टे अट्टे भी तोड़ देती है, मुसम होता जा रहता है, ये लब दो पे एक्स रणी की निशा को सकती है, ये करीब आप किने तरह उसे गट्डों को देख रहा हैं? तो खत्रों का भी डर बना रहता होगा, क्योंकि वीच पुल पे गट्डे हैं? आप क्या चाहते हैं? जो बहुत पुरानी नदी है, ये दमुच शतरपुर इस्टेट हाई बनी हुई है, और इस नदी के वीच वीच पुल पे जो पुल करीब सौ साल पुराना माना जाता है, इसमें वारिश के कारण जो गट्डे हुए हैं, आज तक इन गट्डों को लोग दर्माल दुबाग जब की सलक बनाई जाती है, तो लोग दर्माल दुबाग उस सलक की रख रखाओ की जिम्मेदारी का जिम्मा समालती है, परन्तु लोग दर्माल दुबाग ने करीम आठ महीने बीद गए बारिश की, इसके बाद की सलकों को गंड़ा मुक्त नहीं किया, इसके कारण आए द जाती है, तो सवाल यतना बड़ा उठता है, कि क्या हाधशों का एंतजार कत रहा है, लोग दर्माल दुबाग दुबाग चाहिए, जल्द से जल्द पूल पर हुए गज़्दों की मरमत कर इसमें सुधार करे, अन्नेथा बड़े हाथ से हो सकते ही, नर्सिंगर से सेलेंद सिर्वान सौकी इपुर्ग, एक एंदी.